Hello friends, welcome to my YouTube channel maths with Vivek में आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की इस वीडियो हम देखने जा रहे हैं Railway Group D के लिए बहुत ही बेहतरीन टॉपिक है गुणनखंडों की संख्या, जो कि number system का अंतर्गत आता है। ये आज देखेंगे कि गुणनखंडों की संख्या कैसे निकालेंगे दोस्तों। जैसे यहाँ पे देखिए आपका क्वेश्चन जो पूछा है टीसीएस का क्वेश्चन है, 120 के क्रमशः विषम और सम गुणनखंडों की कुल संख्या कितनी होगी। तो बहुत सारे क्वेश्चन आपको group d का भी है और एनटीपीसी का भी है, दोनों क्वेश्चन लेकर हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखिए हमारा किस टाइप का आपको, आप यहाँ पे क्या पूछा कि 120 में कुल गुणनखंडों की संख्या कितनी होगी। तो इसी क्वेश्चन हम सारा कुछ सीख लेंगे जो आगे हमको कोई परेशानी नहीं हो। तो गुणनखंडों की संख्या निकालने के लिए सबसे पहले क्या करना है दोस्तों, ठीक है, देखिए 120 है ना, इसका आप क्या करना, अभाज्य गुणनखंड कर लीजिएगा। जो संख्या दिया हुआ 120 दिया हुआ है, इसका हम क्या करेंगे, अभाज्य खंडों की संख्या निकाल लेंगे। तो कितना होगा ये, ये हो जाएगा आपको 60 हो गया यहाँ पे, फिर दो से देंगे कितना हो जाएगा आपको दो, तीस बार में हो जाएगा। फिर कितना बार में लगेगा ये, पंद्रह बार में लगेगा। फिर कितना बार में लगेगा, तीन और पाँच बार में लगेगा, ठीक है, हो गया। तो अब ये इसको क्या कीजिए, पावर के रूप में लिखेंगे। दो कितना बार है, तीन, तीन बार है, तो ये दो पर पावर कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। तीन कितना बार है, एक बार है, तीन पर पावर कितना हो जाएगा हमारा, एक हो जाएगा। पाँच कितना बार है, एक बार, पाँच पावर कितना हो जाएगा हमारा, एक हो जाएगा। अब यहाँ से इतना करने के बाद चाहे जो भी क्वेश्चन पूछे, विषम विषम गुणनखंडों की संख्या पूछे या सम गुणनखंडों की संख्या पूछे, सारा क्वेश्चन आपको यहीं से बन जाएगा। सबसे पहले क्या कीजिए कि दिया गया संख्या का अभाज्य गुणनखंड कीजिएगा। अभाज्य गुणनखंड के साथ जो भी डाटा बनेगा उसको हम पावर के रूप में लिखेंगे, ठीक है। अब यहाँ से हमको क्या करना है, सबसे पहले आपको क्या करना है, गुण कुल गुणनखंडों की संख्या निकाल लेना, ठीक है। कुल गुणनखंडों की संख्या, कुल गुणनखंडों की संख्या, ठीक है। इसको कैसे निकालेंगे चलिए देखिएगा। तो सबसे पहले क्या है दोस्तों कि पावर जितना है ना, प्रत्येक पावर में एक जोड़ देना है, तो तीन प्लस एक हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या हो गया, यहाँ पे क्या है, एक है, इसमें भी आप क्या कीजिए, एक में एक जोड़ देंगे, प्रत्येक पावर में एक जोड़ देना। यहाँ पे कितना हो जाएगा, एक प्लस एक हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा चार, ये कितना हो जाएगा दो, और ये कितना हो जाएगा दो हो जाएगा। सभी को आपस में गुणा कर देंगे, चार दूनी आठ दूनी कितना हो गया हमारा, सोलह हो गया। ये कितना निकल गया, सोलह हो गया। इसका जो आंसर हो गया दोस्तों हमारा कितना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। कितना हो जाएगा हमारा, ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, ए हो जाएगा। एक एक करके हम सारा क्वेश्चन देखेंगे, विषम भाजकों की संख्या देखेंगे, सम भाजकों की भी संख्या देखेंगे। पहले कुल भाजकों की संख्या निकाल लेते हैं, या कुल गुणनखंडों की संख्या भी इसको बोल सकते हैं, ठीक है। भाजकों गुणनखंडों की संख्या को कुल भाजकों की संख्या भी आप यदि देगा तो वो भी आपका आंसर सेम ही होगा, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारा क्या है कि 500 के कुल गुणनखंडों की संख्या कितना होगा? तो 500 को क्या करना है दोस्तों, इसका अभाज्य गुणनखंड करना है। क्या करना है हमारा? अभाज्य गुणनखंड करना है। तो अभाज्य गुणनखंड कर लीजिए, कितना हो जाएगा, ये हो गया आपको 250 हो गया, ठीक है। कितना हो गया 250, ये कितना हो गया दो, 125 हो जाएगा। और ये कितना हो जाएगा आपको पाँच, पच्चीस पंचे सवा सौ हो जाएगा। तो ये कितना हो जाएगा आपको पाँच गुना पाँच हो गया। अब सभी को क्या करना है आपको पावर के रूप में लिख लेना। दो कितना बार है तो दो बार है, तो दो पे पावर कितना हो जाएगा दो हो जाएगा, गुणे पाँच कितना बार है दोस्तों तीन बार है, तो पाँच पर पावर कितना हो गया आपको तीन हो गया। अब यहाँ पे कुल गुणनखंडों की संख्या कितना हो जाएगा हमारा, कुल गुणनखंडों की संख्या, कुल गुणनखंडों की संख्या जो होगा यहाँ पे हमारा वो कितना हो जाएगा, तो प्रत्येक पावर में क्या करते हैं, प्रत्येक प्रत्येक पावर में क्या करेंगे हम एक जोड़ेंगे, तो दो में एक जोड़ेंगे कितना हो जाएगा हमारा तीन हो जाएगा, और तीन में एक जोड़ेंगे कितना हो जाएगा चार हो जाएगा, तो चार तिया बारह आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो चार तिया बारह ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा बी हो जाएगा। इसका आंसर कितना हो जाएगा हमारा बारह हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए है कि साठ के कुल गुणनखंडों की संख्या कितनी होगी, तो साठ के कुल गुणनखंडों की संख्या दोस्तों निकालने के लिए आपको क्या करना है, तो सबसे पहले आप क्या कीजिए इसका अभाज्य गुणनखंड कर लीजिए साठ का, कितना हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा आपको दो थर्टी हो जाएगा, ठीक है। ये कितना हो जाएगा आपको पंद्रह हो जाएगा, ठीक है। ये कितना हो जाएगा आपको तीन गुना पाँच हो जाएगा। अब सभी को क्या करेंगे पावर के रूप में लिख लीजिए। दो कितना बार है यहाँ पे, दो बार है, दो पर पावर कितना हो गया दो हो गया। तीन कितना बार है, एक बार है, तीन पावर एक लिखेंगे। पाँच कितना बार है मतलब पाँच पे पावर एक, मतलब पाँच एक ही बार है तो पाँच पे पावर एक लिख देंगे। अब यहाँ पे क्या निकालना आपको, कुल गुणनखंडों की संख्या निकाल लीजिए। तो कुल गुणनखंडों की संख्या पावर में एक जोड़ते जाना है, दो में एक जोड़ेंगे कितना हो जाएगा तीन हो जाएगा, एक में एक जोड़ देंगे दो हो जाएगा, एक में एक जोड़ देंगे कितना हो जाएगा दो हो जाएगा, ये हो जाएगा तीन दूनी छः दूनी कितना हो गया आपको बारह हो गया। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा बी हो जाएगा, कितना हो जाएगा हमारा बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है कि 120 के क्रमशः विषम, विषम और सम गुणनखंडों की संख्या कितना होगा दोस्तों। ये क्वेश्चन आपका रेलवे एनटीपीसी का इसी बार का क्वेश्चन है, सीबीटी वन में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसको हम क्या करते हैं, इसको सॉल्व करते हैं। चलिए देखिए, तो सबसे पहले कुल भाजकों की संख्या निकाल लीजिए। तो 120 में कुल भाजकों की संख्या निकाल लीजिए कितना होता है, तो क्या करेंगे अभाज्य गुणनखंड कर लीजिए। इसका कितना हो गया आपको, ये साठ हो गया, ये कितना हो जाएगा आपको तीस हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा आपको पंद्रह हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा आपको तीन गुना पाँच हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, दो पे पावर कितना हो जाएगा, यहाँ पे, यहाँ पे देख लीजिए, दो पे पावर कितना हो जाएगा तीन हो जाएगा, तीन पे पावर एक हो जाएगा, पाँच पे पावर कितना हो जाएगा हमारा एक हो जाएगा। यहाँ से कुल गुणनखंडों की संख्या, कुल गुणनखंडों की संख्या, कुल गुणनखंडों की संख्या कितना हो जाएगा हमारा? तो आप देखिए प्रत्येक पावर में कितना जोड़ना है हमें, प्रत्येक पावर में एक जोड़ना है। ये कितना हो गया? तीन, एक कितना हो गया आपको? चार हो गया। एक प्लस एक कितना हो जाएगा? दो हो जाएगा। गुना एक प्लस एक कितना हो जाएगा? दो हो जाएगा। चार दूनी आठ दूनी कितना हो गया हमारा? सोलह हो गया। ठीक है, ये हो गया कुल गुणनखंडों की संख्या। अब कुल गुणनखंडों की संख्या निकालने के बाद आपको डायरेक्ट विषम गुणनखंडों की संख्या निकालना है। ठीक है, तो कैसे करेंगे वो चलिए देखिए। विषम गुणनखंडों की संख्या, विषम गुणनखंडों की संख्या, विषम गुणनखंडों की संख्या निकालने के लिए देखिए क्या करना है, तो सब कुछ प्रोसेस वही है। तो इसमें से सिर्फ विषम संख्या को आप चूज कर लीजिए, सिर्फ निकाल लीजिए, सिर्फ विषम संख्या को देख लीजिए कौन है, तीन और पाँच है। तो क्या करेंगे, तो एक में एक जोड़ देंगे कितना हो जाएगा हमारा, दो हो जाएगा। एक में एक जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। दोनों को गुना कर दीजिए कितना हो जाएगा हमारा, चार हो जाएगा। अब देखिए ये हो गया हमारा। अब यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं होगा। तो विषम गुणनखंडों की संख्या निकालने के लिए आपको क्या करना है कि जो जो सिर्फ विषम संख्या है ना उसी से हम आप निकाल लेंगे। तो देखिए यहाँ देखिए दो है, तीन है, पाँच है बेस, तो इसमें से विषम संख्या कौन है आपको, तीन है और कितना आपको पाँच है। इसका पावर कितना एक है, एक में एक जोड़ेंगे दो हो जाएगा, एक में एक जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो दो दूनी कितना हो गया, चार हो गया। अब देखिए विषम गुणनखंड निकल गया, कुल गुणनखंडों की संख्या निकल गया। तो हमको अब क्या चाहिए, अब यहां से हमको चाहिए सम सम गुणनखंडों की संख्या, सम गुणनखंडों की संख्या। तो सम गुणनखंडों की संख्या कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा बताइएगा। टोटल में से विषम संख्या घटा देंगे, टोटल कितना है दोस्तों, सोलह है, और विषम भाजकों की संख्या कितना है, चार है, तो चार घटा देंगे कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। ठीक है, कितना हो जाएगा हमारा, बारह हो जाएगा। यही तो आंसर हो जाएगा। तो क्या पूछा है, पहले विषम पूछा है, पहले कितना हो जाएगा हमारा, चार हो जाएगा, फिर कितना हो गया, बारह होगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा, बी हो जाएगा। चार और बारह हमारा आंसर हो जाएगा। एक साथ इस क्वेश्चन में आपको क्या हो गया, तीनों हो गया, कुल गुणनखंडों की संख्या हो गया, विषम गुणनखंडों की संख्या हो गया, सम गुणनखंडों की संख्या हो गया। देखिए अगला क्वेश्चन हमारा क्या है कि तीन सौ के क्रमशः विषम और समभाजकों की कुल संख्या कितनी होगी। तो सबसे पहले इसका क्या करेंगे, अभाज्य गुणनखंड कर लीजिए, कितना हो जाएगा ये, दो बार में लगेगा डेढ़ सौ हो गया, फिर दो बार में देंगे कितना हो गया, पचहत्तर हो गया, फिर तीन बार में देंगे कितना हो गया आपको, पच्चीस हो जाएगा, फिर पांच बार में देंगे पचो पच्चीस हो गया। सभी को पावर के रूप लिखिए, दो पे पावर कितना हो जाएगा हमारा, दो हो जाएगा, ठीक है, और तीन पे पावर कितना हो जाएगा हमारा, एक हो जाएगा, और उसके बाद पांच पे पावर कितना हो जाएगा हमारा, दो हो जाएगा। ठीक है, पांच पर कितना हो जाएगा हमारा, दो हो जाएगा। तो यहाँ से हमको क्या निकालना है आपको, पहले सबसे पहले कुल गुणनखंडों की संख्या निकाल लीजिए, कितना हो जाएगा कुल गुणनखंडों की संख्या।
कुल गुणनखंडों की संख्या, कुल गुणनखंडों की संख्या कितना हो जाएगा दोस्तों हमारा? दो पे दो में एक जोड़ेंगे कितना हो जाएगा? तीन हो जाएगा। प्रत्येक पावर में एक जोड़ते हैं, एक में एक जोड़ेंगे दो हो जाएगा, फिर दो में एक जोड़ेंगे कितना हो जाएगा? तीन हो जाएगा। ये कितना हो गया? तीन दूनी छः दूनी कितना हो गया हमारा? अठारह हो गया। तो अठारह निकल गया। अब हमको क्या करना है आपको सबसे पहले, अब देखिए यहाँ पे अब हमको विषम भाजकों की संख्या निकाल लीजिए। विषम भाजकों की संख्या यहाँ से क्या करेंगे? विषम गुणनखंडों की संख्या, विषम गुणनखंडों की संख्या निकाल लीजिए यहाँ से। विषम गुणनखंडों की संख्या कितना हो जाएगा? तो विषम गुणनखंडों की संख्या निकालने के लिए आपको कुछ तो करना नहीं है, सिर्फ विषम संख्या को लेना है। ये तीन और पाँच वाला को लेना है ना सिर्फ। आप देखिए तीन पे पावर कितना हो गया? एक, एक में एक जोड़ेंगे कितना हो जाएगा? दो हो जाएगा। यहाँ पे दो है, दो में एक जोड़ेंगे कितना हो जाएगा आपको? तीन हो जाएगा। तीन दूनी कितना हो गया हमारा? छः हो गया। तो विषम भाजकों की संख्या निकल गया। अब सम भाजकों की संख्या निकालना आपको, ठीक है। सम गुणनखंडों की संख्या, सम गुणनखंडों के भाजकों की भी संख्या निकालने के लिए बोला जाएगा दोस्तों, तो सेम प्रोसेस है, ठीक है। भाजकों की संख्या भी पूछेगा तो यही गुणनखंडों की संख्या निकालना पड़ेगा आपको, ठीक है। सम गुणनखंडों की संख्या जो होगा यहाँ पे कितना हो जाएगा हमारा, तो टोटल में से आपको ये घटा देना, अठारह में से छः घटा देंगे दोस्तों कितना हो जाएगा हमारा? बारह हो जाएगा। छः और बारह हमारा आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे कभी कभी गलती हो जाता है कि अठारह छः और छः बारह, ठीक ठीक छः बारह हो गया, यहाँ पे बारह छः है। तो क्वेश्चन पूछा है सबसे पहले विषम लेना है ना, तो विषम भाजकों की संख्या छः आया है, तो इसीलिए पहले हम क्या करेंगे, पहले छः लेंगे, पहले क्या लेंगे, छः लेंगे, फिर बारह होगा, बारह छः नहीं होगा, इसलिए आंसर कितना हो जाएगा दोस्तों आपका बी हो जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन कहता है कि बयालीस सौ के कुल गुणनखंडों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो बयालीस सौ को क्या करना है आपको, सबसे पहले बयालीस सौ का आप अभाज्य गुणनखंड कीजिए। तो बयालीस सौ का यदि हम अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो कितना हो जाएगा, चलिए इसको करते हैं। ये दो बार में लगेगा, कितना हो गया, दो दूनी चार, इक्कीस सौ हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद दो से दे दीजिए कितना हो गया, दो, दो पंचे दस हो गया, हज़ार पचास हो गया। फिर दो से दे दीजिए कितना हो गया, दो पंचे दस, दो दूनी चार, दो पंचे दस हो गया। फिर पाँच से दे दीजिए कितना हो गया आपको, पचका पाँच, पचो पच्चीस, ठीक है। फिर पाँच से दे दीजिए कितना हो गया, इक्कीस पंचे एक सौ पाँच हो जाएगा, और तीन से तो कितना हो गया आपको, इक्कीस हो गया। अब यहाँ से क्या करना है, सभी को पावर के रूप में नहीं लिखना है। दो पर दो कितना बार है, एक दो तीन, दो पर पावर कितना हो गया दोस्तों हमारा तीन हो गया, ठीक है। उसके बाद देखिए पाँच कितना बार है, दो बार है, तो पाँच पे पावर कितना हो जाएगा हमारा, दो हो जाएगा। फिर देखिए तीन कितना बार, एक बार है, तीन पे पावर कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। सात कितना बार है, एक बार है, सात में पावर कितना हो जाएगा हमारा, एक हो जाएगा। अब यहाँ से हमको क्या निकालना, आंसर निकाल लेना है, ठीक है। तो आंसर क्या निकालना है कि गुणनखंडों की संख्या निकाल लीजिए। तो यहाँ से गुणनखंडों की संख्या कितना हो जाएगा हमारा, गुणनखंडों की संख्या, ठीक है, तीन में एक जोड़ेंगे कितना हो जाएगा हमारा, चार हो जाएगा। दो में एक जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। एक में एक जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। एक में एक जोड़ देंगे कितना हो जाएगा हमारा, दो हो जाएगा। फाइनली कितना हो जाएगा आपको, चार तिया बारह दूनी चौबीस दूनी कितना हो गया, अड़तालीस। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, ए हो जाएगा।
चलिए अगला क्वेश्चन देखिए हमारा क्या कह रहा है कि बारह हजार दो सौ अट्ठासी संख्या के कितने गुणनखंड होंगे। तो चलिए इसका आप गुणनखंड कर लीजिए, है ना, दो आठ, इसका अभाज्य गुणनखंड किया जाता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये हो गया दो बार में दो छह का बारह हो गया, दो दो चौके आठ हो गया, ठीक है। अब दो बार में लगेगी, दो तिया छः हो गया, दो सते चौदह हो गया, ठीक है, दो दूनी चार हो गया। इसके बाद दो से देंगे पंद्रह हो गया, उसके बाद छत्तीस हो जाएगा, ठीक है। फिर दो से लगेगा, दो सते चौदह हो गया, दो छः का बारह हो गया, दो अट्ठे सोलह हो गया। फिर दो से लगेगा, दो तिया छः हो गया, दो अट्ठे सोलह हो गया, दो चौके आठ हो गया। फिर दो से लगेगा, ये हो गया दो का दो, दो नौ अठारह, दो दूनी चार हो गया। फिर दो से लगेगा, दो नौ अट्ठारह हो गया, दो छः का बारह हो गया, छियानवे तक बचा हुआ नहीं इधर। तो चलिए कितना बार में लगेगा, छियानवे बार में देंगे, छियानवे को कितना बार से लगेगा आपको, दो बार में लगेगा, कितना हो गया, दो चौका आठ, दो अट्ठे सोलह। फिर दो से दीजिए, ये हो गया बारह चौका अड़तालीस, फिर कितना हो गया, छः हो गया, फिर दो गुना तीन हो गया, ठीक है। यहाँ तक हो गया हमारा। अब यहाँ से संख्या निकालना है, गुणनखंड की संख्या दो कितना बार है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ठीक है। तो दो पे पावर कितना हो जाएगा आपको, ग्यारह हो जाएगा, और तीन कितना बार है, एक है, तीन पे पावर कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। ग्यारह में एक जोड़ देंगे कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा, और एक में एक जोड़ देंगे कितना हो जाएगा आपको, दो हो जाएगा। बारह दूनी चौबीस हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। बारह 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 हज़ार दो सौ अट्ठासी के कितने गुणनखंड बनेंगे दोस्तों आपको, चौबीस। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, ए हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, ए हो जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन कहता है कि दो पर पावर आठ, तीन पर पावर दो, पाँच पर पावर तीन, सात पर पावर पाँच के कितने गुणन गुणक सम संख्याएं होगी। देखिए अगला क्वेश्चन कहता है कि दो पर पावर आठ, तीन पर पावर दो, पाँच पर पावर तीन, सात पर पावर पाँच के कितने गुणक सम संख्या होंगे। तो ये क्या आपको दो पे पावर कितना हो गया, आठ हो गया, दो पर पावर कितना हो गया, आठ हो गया, तीन पर पावर कितना हो गया, दो हो गया, पाँच पर पावर कितना हो गया, तीन हो गया, सात पर पावर कितना हो गया, पाँच हो गया। तो यहाँ से हमको क्या करना है, कुल गुणनखंडों की संख्या पहले निकाल लीजिए, ठीक है। कुल गुणनखंडों की संख्या, कुल गुणनखंडों की संख्या यहाँ पे हमारा हो जाएगा, कितना हो जाएगा, तो कुल गुणनखंड संख्या कितना हो जाएगा, आठ में एक जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा, दो में एक जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, तीन में एक जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, और पाँच में एक जोड़ेंगे कितना हो जाएगा आपको, छः हो जाएगा। ये कितना हो गया, छः चौक चौबीस तिया बहत्तर गुना नौ, ठीक है, बहत्तर गुना नौ करेंगे कितना हो गया, नौ दूनी अट्ठारह, नौ सत्तर तिरसठ, एक चौसठ, छः सौ अड़तालीस हो गया। अब हमको क्या चाहिए, विषम भाजकों की संख्या यहाँ से निकाल लीजिए, विषम भाजकों की संख्या, ठीक है।
विषम भाजकों की संख्या, विषम भाजकों की जो संख्या होगा, या भाजक नहीं होगा तो यहाँ गुणनखंड भी लिखिए, कोई दिक्कत नहीं है, गुणनखंडों की संख्या, ठीक है। दोनों पूछे तो दोनों का यही होगा आपका, ठीक है। भाजक गुणनखंडों की संख्या आपका कितना हो जाएगा, चलिए देखिए ये हो जाएगा आपको सिर्फ हमको क्या लेना है, अब हमको सिर्फ लेना है आपको विषम संख्या। तो विषम संख्या कौन कौन है, बेस तीन है, पाँच है, सात है, ठीक है। अब इसका पावर कितना, दो है, दो में एक जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, ठीक है। तीन में एक जोड़ेंगे चार हो जाएगा, पाँच में जोड़ेंगे छः हो जाएगा। ये कितना हो गया, छः चौक चौबीस, कितना हो गया, बहत्तर हो गया। हमको पूछा है सम सम गुणनखंडों की संख्या, सम क्या पूछा है, सम गुणकों की संख्या, ठीक है। सम गुणक जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा आपको, 648 में से बहत्तर को घटा दीजिए, टोटल में से विषम गुणनखंडों की संख्या घटा देंगे, आठ में से दो गया छः हो गया, ये हो गया सात हो गया, ये हो गया पाँच हो गया, पाँच सौ छिहत्तर हमारा आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, सी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन हमारा क्या है कि दो पे पावर नौ, तीन पे पावर पाँच, पाँच पे पावर फोर, सात पे पावर छः के कितने गुणक विषम संख्या है। तो यहाँ से हमको सिर्फ विषम गुणनखंडों की संख्या निकालना है। क्या निकालना है, सिर्फ विषम गुणनखंडों की संख्या निकालना है। पाँच पे पावर चार है ना, सात पे पावर छः। तो इसमें से हमको क्या करना है कि सिर्फ विषम संख्या को लेना है ना, तो विषम संख्या यहाँ पे देखिए ये सब कुछ स्टोर के ही दिया है। तो यदि आपको सम भाजकों की संख्या निकालना रहता तब टोटल निकालते, टोटल में से विषम घटाते तब सम आता। यहाँ तो सिर्फ विषम पूछा तो विषम तो राइट निकल जाएगा। तो पाँच में एक जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। चार में एक जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। छः में एक जोड़ेंगे कितना हो जाएगा हमारा, सात हो जाएगा। ये हो गया छः पंचे तीस, तीस गुना सात करेंगे कितना हो गया, दो सौ दस हो जाएगा, ठीक है। दो सौ दस ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा हमारा, सी हो जाएगा। कितना हो जाएगा हमारा, सी हो जाएगा। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट के माध्यम से बताइएगा, पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। मिलता हम अगली वीडियो के साथ। Thanks for watching, जय हिंद।